हे गाईज केसें आप सब आसा करते हैं आप लोग अच्छे हों हैं आज हम बात करने वाले हैं NX100 एलेक्टर की स्कूटर के बारे में ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं गैज ओला और सिंपल बन के बाद जिस एलेक्टरिक स्कूटर की सबसे ज़्यादा वेट किया जा रहा है वो है एनेक संड्रेड एलेक्टरिक स्कूटर और गैज वेट करने का ये कारण यह भी है कि इसमें जो आपको फीचर्स मिलने वाले हैं वो और उसे काफी अलग और यूनिक फीचर्स इसमें आपको देखने को मिलेगा और गैज इसके जो रेंज होने वाली है वो 300 किलिमिटर की रेंज होने वाली है इसमें जो सबसे अच्छा फीचर्स मुझे लगता है गाईज वो है 360 degrees dash camera की गाईज बाइद वे अगर आपकी accident हो जाती है और आपकी गलती नहीं है तो इसके footage and videos को आप proof के तौर पे भी इस्टेमाल कर सकते हैं और गाईज इसके footrest में भी sensor दिया गया है जैसी कि वाइद भी अगर आप अपने दोनों हाथों में कुछ समान कहिरी कर रखे हैं तो आप अपने पेरो से इसके footrest को टू टाइमस बाट टैप करेंगे तो इसके जो डिकी है वो अपने आप open हो जाएगी तो गाईज ये वाला features भी मुझे काफी अच्छा लगा इसका अब अगर launching date की बात करें गाईज तो 2023 के जून मन्त में ही इसको launch किया जाना था लेकिन गाईज new fame to subsidy guideline आ जाने के बाद जो subsidy reduce ही उसी के कारण इसको launch नहीं किया गया लेकिन गाईज अब finally इसको 2023 के September मन्त में ही इसको launch कर दिया जाएगा गाईज ए electric scooter तीन variant पे आती है जो कि first variant वाली आपको 100 km की range परवाइड करती है और गाईज इसकी price आपको 1,00,00 के अंदर ही देखने को मिलेगा सेकेंड वाली आपको 200 km की range परवाइड करती है और गाईज इसकी expected जो price होने वाली है वो 1.5 lakhs होने वाला है थर्ड जो है गाईज वो आपको 300 km की range परवाइड करती है और गाईज इसकी जो price होने वाली है around 2 lakhs के आसपास होने वाला है अब अगर इस स्पेसिफिकेशन की बात करेगा इस तो एनेक संडर एलेक्टर की स्कूटर में आपको PMS मोटर देखने कमिलेगा जो कि 4 किलो वाट का है जिससे इसकी टॉप स्वीट हो जाती है 90 किलो मीटर पर आवर की बैटरी की बात करेगा इस तो एनेमसी केमेस्टर का लिथे मैंन का स्वेप पेवल बैटरी पैक का इस्तेमाल किया गया है जिसकी चार्जिंग टाम है 4.5 आवर्स इसके फ्रंट रेर दोनों में आपको डिस ब्रेक देखने कमिलेगा टायर साइज की बात करेगा तो 12 इंचेज के टिबलेस टायर देखने कमिलेगे और इलो आविल के साथ इसके फीचर की बात करेगा तो जैसा कि आप लोगों को पीछे बताया 3060 डिगरी का डैस कैमरे का इस्तेमाल किया गया है